चैनल की सभी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन मेरा हुवे कफन स्वदेशी मैं भारत को भारती अता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उसका में लगा हूं करते तो अप태र है किुए ॐ आप से किसी को भी मोटिया बिन्थ हो गया हो और आप नहीं चाहते कि आपका उपरेशन हो या आपके पास ऑपरेशन कराने के यॆ तो आप कांदे के रसे मोटिया बिन्द को गला सकते और ऑनखे ठीक कर सकते है है इसको कितने दिल लेना है, कैसे लेना है, इसका सूत्र में बता देता हूं, कागज पेन वो तो लिख लिजे, क्योंकि ये बहुत काम आएका. एक चमच पांडरे कांदे का रस देखिए कांदा एक ही काम का है जिसको पांडरा कांदा कहते है ये लाल वाला किसी काम का नहीं और शदिये गुण जो है वो सफेद प्याज में ही है पांडरे कांदे में ही है लाल वाले में कोई औशदिय गुण नहीं है वो तो खाने के लिए आप खा सकते हैं औशदिय गुण उसमें नहीं है औशदिय गुण जो है वो बांडरे कांदे महीं है तो बांडरे कांदे का एक चम्मच रस ले लीजे एक चम्मच इसमें लिम्बू का रस मिला दीजे एक नीबू आता है जिसको बेदाना नीबू कहते हैं जिसमें ज़्यादा बीज नहीं होते हैं वो बहुत अच्छा है तो एक चम्मच लिम्बू का रस एक चम्मच पांडरे कांडरे का रस फिर इसमें आप मद मिला दीजे लगबग तीन से चार चमच मद और इसी में एक चमच गुलाब जल मिला दीजे ये चारों को मिला कर एक बाटली में भर के रख लीजे और खूब अच्छे से हिला कर एक एक थेम आँख में डाली एक महीने लगा कर डाल दिया तो मोतिया बिंदा आपका कटके निकल जाए गुलाब जल एक चमच जितना आपका कांदे का रस उतना ही गुलाब जल उतना ही नीवू का रस लेकिन मद इसमें तीन से चार पुट जाते वहन्य तीन से चार चमच मद अब यह तो सुलूशन तयार हुआ है इसको बाटली में भरके रखेंगे चार पाच महीने यह खराब नहीं होता इसको रूम टंपरेशर पर बिर रखा जा सकता है जरूरी नहीं है कि हमेशा इसको फ्रेज में रखना खाली सीधे रूम तंपरेचर पर रखके रात में सोते समय एक एक दो दो थे मांख में डालते रहे एक सवा महिने के बाद आपका मोतिया विंद खतम कर देगा और एक बीमारी है आँखों की जिसको ग्लू कोमा कहते हैं ग्लू कोमा ग्लू कोमा मने काला पानी आँखों में हमेशा काला काला दिखता है और कुछ दिखता ही नहीं उनकी भी ये सबसे अच्छे और एक बीमारी है आँखों में जिसको रेटिनल डिटेच्मेंट कहते हैं आँखों का ये जो रेटिनल परदा है ना ये खिच जाता है आगे या पीछे उसमें भी ये सबसे अच्छा कामात है